How to solve Instagram confirmation code not received problem. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप कंफर्मेशन कोड जो आपको रिसीव नहीं होता है अपने मोबाइल नंबर में उसे आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो के साथ बने रहिएगा, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा, एक भी स्टेप ना छूट के आप देखिएगा ताकि इस प्रॉब्लम का आप सॉल्व कर पाओ। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे दिल से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना, साथ ही साथ इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी कर दीजिएगा। दोस्तों चलिए सबसे पहले तो हम खोल लेते हैं अपना इंस्टाग्राम एप्लीकेशन और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे हमें प्रॉब्लम कब आता है हम देख लेते हैं, साइन अप कर लेते हैं। साइन अप करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे मोबाइल नंबर ऑलरेडी आ चुका है। चलिए ये मोबाइल नंबर मैं दूसरा भर लेता हूँ क्योंकि मेरा मोबाइल नंबर जो है उसमें ऑलरेडी अकाउंट है। तो यहाँ पे दोस्तों जब हम साइन अप करते हैं, नेक्स्ट पे हम क्लिक जब करते हैं तब दोस्तों यहाँ पे हमें प्रॉब्लम आता है। आप देख सकते हो एंटर कंफर्मेशन कोड हमें यहाँ पे बताया जा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे एंटर कंफर्मेशन कोड हमें बताया जा रहा है, तो ये प्रॉब्लम हमें अपना मोबाइल में आता है, हमें कंफर्मेशन कोड हमें प्राप्त होता ही नहीं है, हमें मिलता ही नहीं है। तो दोस्तों इसके लिए क्या कर सकते हो आप, देखिए सबसे पहले तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद में आपको सेटिंग्स पे चले जाना है। सेटिंग्स पे चले जाने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले आपको जाना है यहाँ पे एप्लीकेशन मैनेजर पे, ठीक है। एप्लीकेशन मैनेजर पे चले जाना है, या फिर आपके फ़ोन पे शो होगा इंस्टॉल्ड ऐप्स, रनिंग ऐप्स, या फिर आपको वहाँ पे शो होगा ऐप मैनेजमेंट, ठीक है, जैसा कि मेरा यहाँ पे शो रहा है। और यहाँ पे आपको ऑल एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे इंस्टाग्राम ढूंढने लेना है, इंस्टाग्राम पे क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, सिंपली आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे परमिशन पे चले जाना है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे परमिशन पे आपको storage, microphone, phones, location, contact, camera सारा आपको यहाँ पे एनेबल कर देना है। ये सारा आपको एनेबल कर देना है। ये एनेबल करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, आपको स्टोरेज यूसेज पे जाना है, यहाँ पे क्लियर कैशी कर देना है। ये क्लियर कैशी होने के बाद में दोस्तों आपको बैक चले जाना है। बैक चले जाइए और बैक जाके आप जो है दोबारा से इंस्टाग्राम पे साइन अप कर लीजिएगा, Problem Solved हो जाएगा। चलिए हम फट से साइन अप कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अपना नंबर भर दिया है फटाफट से। चलिए अभी हम नेक्स्ट क्लिक करते हैं और काम करता है कि नहीं हम चेक कर लेते हैं। नेक्स्ट मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे मैंने जैसे ही नेक्स्ट क्लिक किया मेरा मोबाइल नंबर डिटेक्ट कर लिया और डिटेक्ट करने के बाद में डायरेक्ट मुझे यहाँ पे नाम भरने का ऑप्शन आ गया है। तो दोस्तों देख सकते हो कि मेरा जो है प्रॉब्लम वो सॉल्व हो चुका है। तो दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पे नाम भर लेना है, पासवर्ड बना लेना है और अकाउंट आपको क्रिएट कर लेना है। इस प्रकार से दोस्तों आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.